नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology का और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि 5 signs for kidney disease, आपकी किडनी खराब होने के 5 बड़ा जो लक्षण है वो आपके सामने रखेंगे। ऐसा नहीं कि आपको टेस्ट करने जाना है अभी के अभी, नहीं, आप घर पे खुद को जांच करके कैसे बताएंगे कि हो सकता है आपको किडनी की डिजीज हो चुका है, क्योंकि आप आज के जमाने में किडनी की डिजीज बहुत ज्यादा हो रहा है, किडनी की बीमारी अब बढ़ रहा है, chronic kidney disease एक आम बीमारी हो चुका है। तो यहाँ पे कौन-कौन से symptoms आपको देखना चाहिए, घर पे कैसे आपको पता करना है, सब कुछ वीडियो में मिलेगा, तो वीडियो का अंत तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला जो सिम्टम है वो है चेंजेस इन यूरिनेशन। आपके यूरिनेशन, पेशाब करने की पैटर्न में बदलाव आ जाएगा। कैसा होगा? आपके यूरिनेशन ज्यादा होगा, जिसको हम कहते हैं मोर फ्रीक्वेंट यूरिनेशन। बार बार आपको जाना पड़ेगा बाथरूम में, मगर बार बार आप बाथरूम तो जाएंगे, बाथरूम ज्यादा होगा नहीं, ये है एक के साथ एक टैली होगा। उसके साथ बाथरूम लाल कलर का कुछ आपको नजर आएगा, बाथरूम के साथ ब्लड, खून आ सकता है, जिसको हम हिमाट्यूरिया भी बोलते हैं। तो यहाँ पे बार-बार बाथरूम जाना होता है, वहां पे पेशाब क्लियर ना होना और पेशाब के साथ-साथ ब्लड, खून आना, ये तीन पैटर्न एक साथ आप जोड़ेंगे तो बहुत सारी बीमारी में होता है। हो सकता है कि यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो, उसके कारण भी ये होता है, मगर ये प्राइमरी सिम्टम। अब बात करते हैं दूसरा लक्षण, यहां पे होता है स्वेलिंग, सूजन। अब स्वेलिंग कहां पे नजर आएगा? बॉडी के दो जगह में, एक तो पैर, आप पीछे इमेज में देख सकते हो, यहाँ पे पैर में सूजन बहुत ज्यादा रहेगा, जिसको पैर में एंकल, हील का जो एरिया होता है, एरिया होता है हमारे शरीर की, वहां पे सूजन हो जाएगा, स्वेलिंग हो जाएगा। और उसके साथ साथ जिसको हम एडिमा बोलते हैं, उसके साथ साथ अगर आप देखो आंख के नीचे इस जगह पे, इस जगह पे, यहाँ पे भी ज्यादा सूजन नजर आएगा आपको। ये सारे सूजन एक साथ है और पहला सिम्टम भी है, तो पता कर लेना कि आपको चांसेस है कि किडनी की बीमारी हो चुका है। अब बात करते हैं तीसरा लक्षण जो कि फैटीग। ये दोनों सिम्टम के साथ साथ तीसरा सिम्टम आता है जो कि बहुत ज्यादा आप वीक रहेंगे, बहुत वीक हो जाएंगे, आप थोड़ा बहुत खाने के बाद ही ऐसे लगेगा आपकी नींद आ रहा है, आप लेट जाओ, ये सारे चीज थर्ड सिम्टम। चार, फोर्थ लक्षण यहाँ पे होता है ब्लड प्रेशर। आपका ब्लड प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा, जिसको हाइपरटेंशन बोलते हैं। तो ब्लड प्रेशर का बढ़ना, उसके साथ साथ बाकी symptoms को टैली करना है तो डेफिनेटली 80% चांस आपको किडनी की बीमारी है। उसके साथ बात करें और एक पांच फिफ्थ लक्षण जो कि घर बैठे आप नहीं कर सकते, इसके लिए आपको टेस्ट रिपोर्ट, यूरिन की रिपोर्ट एनालिसिस करना है, यूरिन की जांच करना है। यूरिन में प्रोटीन मिलना, जिसको हम बोलते हैं प्रोटीन यूरिया, ये अगर होता है, इसके साथ साथ बाकी का symptoms मिल रहा है, तो दोस्तों 99% चांस है कि आपकी किडनी में प्रॉब्लम।
बात सिंपल सी है, किडनी अगर आपका
ब्लड में क्रिएटिन का मात्रा कम होना चाहिए और यूरिन में क्रिएटिन का मात्रा ज्यादा होना चाहिए। क्रिएटिन का मात्रा ब्लड में ज्यादा हो जाएगा और यूरिन में कम हो जाएगा, उसमें भी आपको क्लियर इंडिकेशन मिल जाएगा कि आप में, आपके शरीर में किडनी की बीमारी है। और उसके साथ साथ यूरिन में प्रोटीन पाया जाना भी किडनी बीमारी का एक बहुत बड़ा लक्षण होता है। तो अगर ये पांच लक्षण एक साथ आपको, पांच में से चार, तीन लक्षण एक साथ आ रहा है, तो आप तुरंत हॉस्पिटल जाए, तुरंत डॉक्टर के पास जाए, यूरोलॉजिस्ट के पास जाइए या फिर जनरल फिजिशियन के पास जाइए, आप दिखाइए, जांच करवाइए। उसके बाद प्रॉपरली टेस्ट होने के बाद पता चल जाएगा कि आप में किडनी की प्रॉब्लम है यानी किडनी की प्रॉब्लम पता करने के लिए जो टेस्ट है वो सिंपल ब्लड टेस्ट और यूरिन के एनालिसिस होता है, उससे ही पता चल जाता है। उसके बाद आपके ट्रीटमेंट प्रोसेस स्टार्ट होगा, तो आप बिल्कुल ठीक हो सकते हो। तो देर मत करें, जल्द से जल्द ट्रीटमेंट स्टार्ट करें। आशा करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिले।